सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे angel one ने अपने क्वार्टर फोर के जो नंबर है वो डिस्क्लोज कर दिए। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर फोर के नंबर और साथ में क्या कुछ अनाउंस किया गया है, इस वीडियो में इसी बात पर चर्चा करेंगे। इसका रिजल्ट्स का जो इफेक्ट है वो हमें कैसा देखने को मिलेगा उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो चलिए जानते हैं डिटेल में आखिरकार रिजल्ट्स कैसे हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखो भी हम डिस्कस करेंगे इसके जो कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट है उसको लेकर all figure in rupees million में दे रखी है, लेकिन करोड़ में कन्वर्ट करेंगे। ये आपको क्वार्टर एंडेड और यहाँ पर आपको ईयर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात की जाए टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू, तो अब की बार जो टोटल इनकम देखने को मिले वो तेरह हज़ार पाँच सौ पिचासी मिलियन, अगर करोड़ में कन्वर्ट करें तो ये बनता भी एक हज़ार तीन सौ अट्ठावन करोड़ तिरपन लाख, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था एक हज़ार साठ करोड़ चौरासी लाख और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में आठ सौ इकतीस करोड़ की रही इनकम। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इनकम में जबरदस्त जंप है, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी इनकम में काफ़ी अच्छा जंप रहा है और प्रीवियस ईयर के मुकाबले भी आप लोग देखोगे अब की बार इनकम में काफ़ी अच्छा जंप हमें देखने को मिला है। तो इनकम ओवरऑल काफ़ी अच्छी हुई है। उसके बाद एक्सपेंस, यानी जो कंपनी ने खर्चे किए हैं भाई, तो अब की बार खर्चे कैसे रहे हैं, आठ सौ निन्यानवे करोड़ पिचहत्तर लाख के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में सात सौ नौ करोड़ के थे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में चार सौ उनहत्तर करोड़ के। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी एक्सपेंस बढ़े हैं, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी एक्सपेंस बढ़े हैं, बट रिवेन्यू एक्सपेंस से कहीं ज़्यादा इसका मतलब कंपनी ने बनाया है जबरदस्त प्रॉफिट। लेकिन कितना प्रॉफिट है चलिए देखते भी। प्रॉफिट फॉर द पीरियड अब की बार देखें तो वो है लगभग तीन सौ उनतालीस करोड़ चौरानवे लाख का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में दो सौ साठ करोड़ था और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में दो सौ छियासठ करोड़। तो प्रॉफिट्स में आप लोग देखोगे भी ईयर ऑन ईयर बेसिस है या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस है, दोनों जगहों पर बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट्स का इफेक्ट जो आएगा वो पॉजिटिव आएगा, क्योंकि रिवेन्यू इसका काफ़ी अच्छा रहा है, प्रॉफिट्स के मामले में काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स रहे हैं, चाहे वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हो चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी हो। ठीक है, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स कंपनी ने डिस्क्लोज किए हैं। अर्निंग पर शेयर की अगर बात करें तो चालीस रुपये अड़तालीस पैसे, इकतीस रुपये दो पैसे प्रीवियस क्वार्टर में था और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में बत्तीस रुपये के आसपास का ये इसका अर्निंग पर शेयर है। इसके अलावा अगर बात करें इसके एसेट्स वगैरह की, तो यहाँ पर आप लोग देखो भी टोटल एसेट जो है वो आ, मार्च 2023 के मुकाबले मार्च 2024 में हमें इंक्रीज होते हुए नज़र आई है, यहाँ पर देख सकते हो। ठीक है, सात सौ सात हज़ार चार सौ छिहत्तर सतहत्तर करोड़ से इंक्रीज होकर हुई अभी तेरह हज़ार दो सौ तिरपन करोड़, जो कि बिल्कुल पॉजिटिव है। उसके बाद इसके ऊपर अगर बात की जाए भी डेट वगैरह, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे कंपनी के ऊपर जो बोरोइंग वगैरह हमें देखने को मिल रही है वो अभी लगभग सात सौ छप्पन करोड़ से इंक्रीज होकर जो हो गई है दो हज़ार चार सौ दो करोड़ के आसपास। तो ये इसके टोटल अपडेट्स। इसके अलावा और कुछ पूछना कमेंट में पूछ सकते हो भी, और बाकी वीडियो को पॉज करके इन्हें आप लोग डिटेल में पढ़ भी लेना भाई। ठीक है, कैश फ्लो वगैरह ये सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। ये नोट्स भी आपको वीडियो को पॉज करके डिटेल में देखना है। डिविडेंड ऐसा कुछ भी कंपनी की तरफ से अनाउंस नहीं किया गया है। Thank you for watching the video.